तो आज की स्वीडियों में हम अन्बोक्स करेंगे CMA Phone 1 मतलब कि यह एक नथिंग की और से नया स्मार्टफोन है और यह हमें मिला है बेस्ट मोबाइल की तरफ से अन्बोक्स करने के लिए मतलब कि रिव्यू करने के लिए तो वहां से आप यह स्मार्टफोन खरीच सकते हो अ इनके कुछ फीचर्स के बारे में तो वीडियों तक देखते रहिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राब जब से कर दीजिएगा तो आप जल्दी से बॉक्स को ओपन कर लाएते हैं तो बेसिकली यहां पर हमें सबसे पहले एक स्मार्टफोन देखने को मिल जाता तो यहां पर आपको जो भी एसेशरी देखनी को मिले जैसे किसी मीजिक टूर आप देख सकते हो काफी अलग यूनिक तरके से बनाया हुआ है तो यह स्मार्टफोन पूरी तरह से कॉस्टमाइज़ेबल है आप पिछे की और सब कुछ कुछ कॉस्टमाइज कर सकते हो आपक लगा सकते और फोन को स्टेंड बाई करने के लिए भी आपको अलग से एक छोटा सन नीचे की तरह आपको दिया हुआ है तो वहां पर आप अपना फोन भी मतलब की फोन को अच्छे तरीके से अब मुई वगरा देखना चाहते हो तो वहां पर रख पाऊगे तो एसा कॉस् ब्लू ऊरेंज तब के कलर्स देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर फिलहाल लाइट ग्रीं और ब्लेक कलर यहां पर समार्ट फान अब देखने वाले हैं हो साथ में यहां Pots adapted 10 और 10 प्लस का स्पट्ट भी हमने देखने को मिल जाता है तो डिस्पले का कमाल का बात करें केमेरा की तो यहां पर हमें dual setup देखने को मिल जाएगा पच्चास मेगा पिक्सल का में केमेरा देखने को मिल जाएगा और साथ में यहां पर दो मेगा पिक्सल का और एक केमेरा देखने को मिल जाएगा जो की portrait के लिए use किया जाएगा हालां कि बात करें main के मेरागी तो यहाँ पे हमें IMX882 के Sony के sensor देखने को मिल जाएंगे तो वहाँ पे काफी परलब की बड़ी है काम किया है लेकिन यहाँ पे हमें EIS देखने को मिलेगा हालां कि यहाँ पे OIS का कोई भी support देखने को नहीं मिलेगा जो की एक काफी वीक पॉइंट है स्मार्टफॉन का क्योंकि आजकल 20,000 के आसपास के जो भी अच्छे स्मार्टफॉन है वहाँ पे भी हमें OIS का support देखने को मिलता है तो यहाँ पे एक वीक पॉइंट यहाँ पे मुझे यह लगा बात करें वीडियो recording की तो यहाँ पे मेन केमेरा से आप 4K में 30fps में फिडियो रेकोंड कर पाओगे और इभी बात करें Full HD मिश्य मिनलेखे men तो यहाँ पे आप 30fps से लेकर 120fps में फिडियो रेकोंड कर पाओगे और यहाँ पे आप 10X Digital Zoom का भी ओप्सन यहाँ पे दिया गया है मतलब कि यह डिजिटल ही जूम होगा आलंकि इस अभी स्मार्टफोन में डिजिटल ही जूम होता है और बात करें Selfie Camera की तो यहाँ पे हमें 16 Megapixel का Selfie Camera देखने को मिल जाता है तो वहाँ पे भी हमें Recording की बात करें तो यहाँ पे 1080p में हम 30fps में कोई भी वीडियो रेकोर्ड कर पाएंगे तो यह एक अच्छी मतलब की यहाँ पे अच्छा setup डाला है लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक ही दिक्कत है कि यहाँ पे OIS देखने को नहीं मिलता बात करें बैटरी की तो यहाँ पे हमें 5000 image की बैटरी देखने को मिल जाती है इसाठ में 33 वोट चार्जर का सपोर्ट देखने को मिलता है हालां कि यहाँ पे आपको ऐड्यप्तर देखनी को नहीं मिलेगा लेकिन बहँगी और जयवा खरीद होगए य Poli तो वहां पे आपको थार्ट इंफ्री होट चार्जر का सपोर्ट मुलेगा और साथ में यहाँ पर आपको type C to C cable also देखने को मिल जाएगा तो इसमें दिक्कत वाले बात नहीं है हाला कि यहाँ पर आपको 5W का reverse charging भी देखने को मिलेगा और बात करें charging speed की तो यहाँ पर आपको 50% charge होने में यह smartphone 20 minute लगाएगा यह average है यहाँ पर ज्यादा कम भी नहीं है और ज्यादा high भी नहीं है अब बात करते हैं में जीज की जोकी है इनका processor तो basically यहाँ पर हमें MediaTek Diamond 60 7300 वाली chipset देखने को मिल जाती है हालांकि MediaTek के processor के name के उपर मैंने एक video बनाया है तो वो आप checkout कर सकते हो क्योंकि कौन से smartphone में कौन सा processor डाला जाएगा उनके हिसाब से मैंने अलग-अलग divide करके एक video बनाई है तो वो आप checkout कर सकते हो तो यहाँ पर हमें open box यह Android 14 के उपर work करेगा और साथ में यह Nothing OS 2.6 Custom ROM के उपर work करेगा और बात करें update की तो यहाँ पर हमें दो major update देखने को मिलेंगे मतलब कि Android 14 पर यह work करेगा तो Android 15 और 16 इसमें देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर तीन साल तक आपको Android security update देखने को मिल जाएगा आगे बात करें इनके कुछ features के बारह में तो यहाँ पर हमें AI vivid mode यहाँ प support देखने को मिलेगा Wi-Fi 6 देखने को मिल जाएगा और 5G के no band देखने को मिल जाएगे और यह smartphone पूरी तरह से कस्टमाइजबल है आप यहाँ पर वीडियो में भी अगर होगा तो मैं आपको दिखा दूँगा वीडियो पसंद आए तो लाइक से और सब्सक्राब ज़र से कर दीजिवा